नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar में 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं अगले माह से शुरू होने वाली है और इसको लेकर बिहार बोर्ड के तरफ से तमाम तैयारियां की जा रही है और इस बार के एग्जाम को लेकर बिहार बोर्ड खासा तैयार हो चुका है। काफी नए बड़े बदलाव किए जा रहे हैं और दिशा निर्देश भी बीएसईबी की तरफ से लगातार जारी किए जा रहे हैं। ऐसे में हम आपको बता दें कि बीएसईबी के तरफ से इस बार के एग्जाम्स को लेकर नई और अहम गाइडलाइंस निकलकर सामने आ चुकी है। साथ ही साथ इस बार जो बच्चे वैक्सीनेटेड नहीं होंगे उन्हें एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा और एडमिट कार्ड भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। ऐसे में क्या कुछ खबर निकल कर आ रही है वैक्सीनेशन गाइडलाइंस को लेकर, एग्जामिनेशन गाइडलाइंस को लेकर बीएसईबी ने क्या महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए हैं स्टूडेंट्स के लिए और आखिरकार एडमिट कार्ड को लेकर क्या नया प्रोसेस जारी किया गया है, जानते हैं। बिहार बोर्ड इंटर परीक्षाओं की तारीखों का ऐलान हो चुका है, जिसके अनुसार परीक्षाएं 1 फरवरी से 14 फरवरी 2022 तक आयोजित की जाएंगी। परीक्षा को लेकर बिहार बोर्ड ने लगभग सभी तैयारी पूरी कर ली है। जानकारी के अनुसार छात्र परीक्षा केंद्र पर आंसर शीट और OMR के हिसाब से बैठाए जाएंगे, यानी छात्रों के रोल नंबर के हिसाब से ही उन्हें परीक्षा हॉल में आंसर शीट और OMR sheet दिए जाएंगे। इनका मिलान करने की जिम्मेदारी परीक्षा केंद्र के अधीक्षक की होगी। बोर्ड द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सभी जिला शिक्षा कार्यालयों को इस संबंध में जानकारी दी जा रही है। बोर्ड ने हर छात्र की विवरण वाली आंसर शीट, अटेंडेंस शीट एवं OMR भेजने शुरू कर दिए हैं। सब कुछ परीक्षार्थी के रोल नंबर के हिसाब से ही किया जा रहा है। इस आधार पर छात्रों को परीक्षा केंद्र पर सीट भी आवंटित की जाएगी। बता दें कि आंसर शीट पर परीक्षार्थी के नाम और रोल नंबर पहले से ही दर्ज होंगे, जिसमें गलती की आशंका ना के बराबर होगी। साथ ही OMR sheet पर भी सभी जानकारी दर्ज की जाएगी। गौरतलब है कि इससे पहले ये जानकारियां छात्रों द्वारा भरी जाती थी, जिसमें कई बार गलती सामने आने पर उनके रिजल्ट में देर हो जाती थी। आपको बता दें कि bihar सरकार के एक आदेश से स्टूडेंट्स में बड़ा कंफ्यूजन भी है। सरकार का आदेश है कि बिना वैक्सीन वाले स्टूडेंट्स एग्जाम में शामिल नहीं हो सकेंगे। साथ ही साथ इस बात को लेकर सरकार के तरफ से दिशा निर्देश विभिन्न स्कूलों को दिए जा चुके हैं। साथ ही साथ स्कूलों को आदेश का पालन करना भी अनिवार्य है। अगर आपके बच्चे वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो वो इस बार का बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। सभी स्कूलों को bihar सरकार की तरफ से दिशा निर्देश जारी किए जा चुके हैं, जिसमें साफ साफ इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि बिना वैक्सीनेशन कार्ड के, बिना वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र के किसी भी बच्चों के बीच एडमिट कार्ड डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाएगा। यानी कि आपको एडमिट कार्ड लेने के लिए अपना वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र दिखाना होगा।
साथ ही साथ कोविड गाइडलाइंस को लेकर bihar सरकार के तरफ से भी महत्वपूर्ण आदेश जारी किए जा चुके हैं। इस बार बिहार बोर्ड का एग्जाम कई मायनों में खास भी है। खास इसीलिए क्योंकि इस बार के बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन में कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराया जाएगा सख्ती से। साथ ही साथ बच्चों के आंसर शीट में OMR पहले से फिल्ड होगा, यानी कि बच्चों को अब खुद से OMR sheet नहीं फिल करना पड़ेगा। ये इसीलिए ताकि बच्चों के रिजल्ट में OMR sheet में गलती करने से जो गड़बड़ियां निकलकर सामने आती थी वो इस बार नहीं होंगी और रिजल्ट में किसी भी प्रकार की कोई देरी bihar सरकार की तरफ से नहीं की जाएगी। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे news4nation में। नमस्कार।